हेलो सिविल इंजीनियर्स, मेरा नाम है Shahzeb, I am professional estimation engineer और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर। तो जैसे कि जब हम साइट पे एग्जीक्यूशन करते हैं, आप चाहें किसी भी Column का आप एग्जीक्यूशन कर रहे हैं साइट पे उसको लगा रहे हैं, ठीक है, या आप किसी भी फाउंडेशन को लेके, स्लैब को लेकर के, बीम को लेकर के, आप किसी भी तरीके का कोई भी एग्जीक्यूशन जब साइट पे करते हैं, कोई भी आप काम साइट पे कर रहे हैं, तो वहाँ पर क्या होता है कि किसी वजह से आप कुछ गलतियाँ कर जाते हैं। जो गलतियाँ आपकी नोटिस नहीं हो पाती हैं या किसी भी वजह से आप उसको नोटिस नहीं कर पा रहे हैं, कोई और भी उसको नहीं देख पा रहा है, लेकिन वो एक्चुअल में वहाँ पर हम कुछ गलतियाँ करते हैं। इस तरीके से जो गलतियाँ कर रहे हैं हम, क्या हमें करना चाहिए, क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है, तो वो चीज़ हम देखेंगे कि Column के लिए क्या चीज़ आपकी सही क्या गलत हो सकती है। जब हम Column की Steel लगा रहे हैं, जब हम उसकी वर्टिकल Steel बार्स को फिक्स कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या सही हो सकता है, क्या गलत हो सकता है, क्या चीज़ आपको किस तरीके से करनी चाहिए, इस चीज़ के बारे में मैं आज आपको एक इस वीडियो के थ्रू यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पर देखेंगे, एक साइड में हमने दिखा रखा है ये कि क्या हम यहाँ पर गलती करेंगे और एक साइड में कि हम उस गलती को कैसे यहाँ पर सही करेंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर ये इसने किया overlap, ठीक है, ये इसने यहाँ overlap कर रखा है Steel बार्स का। जब भी आप Steel की बार्स लगाते हैं तो फ्लोर बाइज फ्लोर लगाते हैं। जैसे कि अगर आप ग्राउंड फ्लोर पे काम कर रहे हैं तो ग्राउंड फ्लोर से जब फर्स्ट फ्लोर पे जाएंगे तो आप वहां पर उस Steel बार्स का overlap करेंगे फर्स्ट फ्लोर पे जाकर के। तो Column में आपकी जोन रहती है, एस वन जोन रहती है, एस टू जोन रहती है। जो जंक्शन के पास की जोन रहती है वो आपकी एस वन जोन होती है। जो जंक्शन के बाद में जो जोन आती है, जो मिडिल जोन रहती है Column की, वो आपकी एस टू जोन होती है। उसको हम आगे देखेंगे। तो यहाँ पर जब हम overlap कर रहे हैं बार्स का, तो overlap करते टाइम आप देखेंगे यहाँ पर कि ये जो गलत चीज़ यहाँ पर दिखा रहा है कि क्या यहाँ पर नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर इसमें आप देखेंगे कि ये जो overlap किया है इसने एक ही पॉइंट पे सारा overlap किया हुआ है, और इसमें एक और गलती है, उसको भी हम आगे देखेंगे। तो इसको देखिए आप, ये overlap सारा एक ही पॉइंट पे, जबकि ये ऐसा नहीं होना चाहिए। इसका जो overlap होगा वो अल्टरनेट होगा, ठीक है, यहाँ पर अल्टरनेट overlap होगा, एक ही सेक्शन में overlap नहीं होना चाहिए। और इसमें एक और गलती है, उसको अभी आप आगे देखेंगे यहाँ पर। तो देखिए ये overlap हो गया, ये आपकी सबसे बड़ी मिस्टेक है, आपको एक ही पॉइंट पे overlap यहाँ पर नहीं करना है। अब इसके बाद आप देखेंगे टाइज लगा दी हमने यहाँ पर, ठीक है। टाइज में भी बहुत सारी गलतियां की जाती हैं। टाइज में यहाँ पर जो सबसे बड़ी मिस्टेक है वो आप यहाँ पर देख पाएंगे इजीली। जो टाइज के दोनों एंड है, जब हम टाई को बनाएंगे और इसके जो दोनों एंड है वो हमने एकदम स्ट्रेट यहाँ पर एंड कर दिए, जबकि ऐसा नहीं होगा। इसको आपको स्ट्रेट एंड नहीं करना है, इसको आपको बेंड करना है। कितने डिग्री पे, एंगल पे आपको बेंड करना है, ये अभी हम आगे देखेंगे।
इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको overlap कैसे करना है। तो यहाँ देखिए, अब overlap आप कैसे कर रहे हैं, देखिए आपने आपकी Column में चार बार्स लग रही हैं और चार बार में आप देख रहे हैं कि दो बार्स आपकी यहाँ पर कट कर दी, मतलब कि एक पॉइंट पे दोनों बार को कट कर दिया और बाकी दो बार्स को हमने ऊपर जाके कट किया हुआ है। तो हमने क्या किया, एक सेक्शन में सिर्फ 50% overlap किया। यहाँ पर देखिए हमने सिर्फ एक सेक्शन में 50% overlap किया, हमने ऑल्टरनेट बार्स को कट किया यहाँ पर। और फिर यहाँ पर आपने देखा कि हम स्ट्रेट overlap नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर थोड़ा सा स्लोप प्रोवाइड कर रहे हैं। जो हम ऊपर बार लगा रहे हैं, जो overlap करके आप बार लगा रहे हैं, उसको आप टिल्ट कर रहे हैं, थोड़ा सा यहाँ पर बेंड कर रहे हैं। और इसका रेशियो रहता है कितने रेशियो पे आप इसको बेंड करेंगे, इसको जॉगल भी बोलते हैं, अलग-अलग साइड पे इसको अलग-अलग बोला जाता है, ठीक है। तो इसको जॉगल भी आपका बोला जाता है। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, जब हमने इसको टिल्ट किया, यहाँ पर बेंड किया, तो आपकी जो बार है, ये ऊपर से जो बार आ रही है वो इजीली नीचे वाली बार पे हल्का सा रेस्ट करके जाएगी जब इसे आप इस तरीके से बेंड करेंगे। कभी भी आपको बिल्कुल एकदम सीधी बार overlap नहीं करनी है, आपको हल्का सा यहाँ पर बेंड करना है। इसको कितने रेशियो पे करना है ये अभी आप आगे देखेंगे। तो ये दो मिस्टेक थी। अब इसके बाद आगे देखिए, अब यहाँ पर आप देखेंगे टाइज लगा दी, ठीक है। अब जब टाइज लगाई हमने तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इजीली कि जो टाइज को हमने बेंड किया, जो उसके दोनों एंड को बेंड किया, उसको हमने Column के अंदर साइड 135 डिग्री पे बेंड करके रखा हुआ है। अब इसमें देखिए जहाँ पर आपको रॉन्ग थिंग्स दिखा रहा है, यहाँ पर आपके जो टाइज है इसके जो दोनों एंड है वो स्ट्रेट हमने कर रखे हैं, बिल्कुल सीधे हैं आपके यहाँ पर। लेकिन जो सही चीज यहाँ पर दिखा रहा है, जो राइट आपको टिक दे रहा है यहाँ पर, यहाँ पर आप इजीली देख पा रहे हैं कि जो आपकी टाइज है इसके जो दोनों एंड है वो हमने 135 डिग्री पे बेंड करके रखा हुए हैं। इसको देख लीजिए आप यहाँ पर इजीली, ये देखिए सारे हमने 135 डिग्री पे बेंड कर दिए। अब इसमें 135 डिग्री पे बेंड करने के बाद भी कुछ मिस्टेक हम करेंगे, मैं आगे बताता हूँ अभी। देखिए इजीली आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हमने सारे 135 डिग्री पे बेंड करके और यहाँ पर टिल्ट कर रखा है बार्स को, जहाँ पर हमने overlap किया है, overlap भी आपका ऑल्टरनेट है। अब देखिए यहाँ पर रूल्स ऑफ Column डिजाइन, जो चीज मैंने आपको बताई 100% overlap इन अ सेक्शन, मतलब कि जो चीज आपको नहीं करना है यहाँ पर, जो Mistakes हम कर रहे हैं, 100% overlap किसी एक सेक्शन में आपको नहीं देना है, ये सबसे बड़ी गलती यहाँ पर हम लोग करते हैं। सेकंड थिंग यहाँ पर आपको देखिए, no slope lap length bend bar at overlap rebar length, मतलब कि जो हम बार को, जो overlap वाली बार हम लगा रहे हैं उसको हम टिल्ट या बेंड नहीं कर रहे हैं, ये हमारी गलती रहती है, हम कभी भी सीधी बार नहीं लगाएंगे। तीसरी यहाँ पर जो मिस्टेक है, all ties with end bent in one direction. हाँ, जो मैंने आपको बताया कि 135 डिग्री पे बेंड करने के बाद भी आप एक गलती कर रहे हैं, वो गलती ये है कि आपके जो एंड है, मतलब कि जहां पर आपने टाइज को बेंड करके रखा हुआ है 135 डिग्री पे, तो सभी टाइज को एक ही डायरेक्शन में आप नहीं लगाएंगे। आप एक टाइस का यहाँ पर एंड रखेंगे, दूसरी टाइस का दूसरे कॉर्नर पे, तीसरी टाइस का तीसरे कॉर्नर पे, मतलब कि सबको आप अलग-अलग लगा दीजिए, एक ही पॉइंट पे आप सारी टाइस के एंड को मत लगाइए, ये सबसे बड़ी गलती है।
इसके बाद आपकी फोर्थ मिस्टेक जो है यहाँ पर आपको दे रखी है, end of ties are not bent 135। तो यहाँ पर हम ऑलरेडी इसको देख चुके हैं, 135 डिग्री पे अगर आप बेंड नहीं कर रहे हैं that is a mistake. Okay, इसके बाद आप देखेंगे अब यहाँ पर आप देख रहे हैं this zone area is not enough ties. तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया वीडियो में कि आपकी जो टाइज है तो एस वन जोन और एस टू जोन होती है आपकी Column में, जो आपकी जंक्शन के पास वाली जोन होती है, मतलब कि जहाँ पर Column और बीम सारे मिल रहे हैं, स्लैब मिल रही है, वो आपका जंक्शन कहलाता है। तो जंक्शन एक तो ग्राउंड फ्लोर पे होगा, मतलब कि अगर ग्राउंड फर्स्ट फ्लोर की हम बात कर रहे हैं तो ग्राउंड फ्लोर पे जंक्शन होगा, क्योंकि ग्राउंड फ्लोर पे आपकी स्लैब Column बीम सारे मिल रहे हैं। और फिर ग्राउंड फ्लोर के बाद जब फर्स्ट फ्लोर स्टार्ट होगा या नेक्स्ट फ्लोर स्टार्ट होगा तो वहां पर जंक्शन होगा। तो एक Column में ऊपर से और नीचे से जंक्शन दोनों तरफ से है, तो वहां पर जो जोन रहेगी वो एस वन जोन रहेगी, जो मिडिल जोन रहेगी Column की वो आपकी एस टू जोन होगी। तो उस कंडीशन में क्या होगा, मिडिल जोन में आपकी जो टाइज हैं वो ज्यादा स्पेसिंग से हम लगाएंगे in compare of S one zone, मतलब कि मिडिल जोन में कम टाइज हम लगा रहे हैं, दूर दूर लगा रहे हैं टाइज को, और एस वन जोन में पास पास हम टाइज को लगाएंगे, मतलब कि कम स्पेसिंग से हम टाइज को लगाएंगे। हमें एस वन जोन में जंक्शन के पास में ज्यादा टाइज लगानी पड़ेंगी, और ये आपको सारी चीजें स्ट्रक्चरल Drawing में मिलती हैं। तो ये भी मिस्टेक है आपकी Column के डिजाइन में, अगर इस तरीके से आप चीजें नहीं कर रहे हैं। इसके बाद हम देखते हैं क्या हमें करना चाहिए, अब क्या चीजें यहाँ पर सही रहेंगी। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं column rebar in correct way. जब आपको करेक्ट वे में करना है तो आपको क्या चीजें यहाँ पर करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो फर्स्ट पॉइंट है वो इजिली आपको यहाँ पर बताएगा कि आपको यहाँ क्या करना है। अब देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया, आपका जो overlap है वो 50% होना चाहिए एक सेक्शन में, ये आपको क्लियरली बता रहा है 50% या उससे कम होना चाहिए, ठीक है, is equal और लेस देन टू 50%। इसके बाद दूसरी जो आपका चीज आपको करनी है, जो सही चीज है आपकी, आपको जो लेप जो आप दे रहे हैं overlap, वो जब आप बार को स्लोप में बेंड करेंगे तो उसका स्लोप का रेशियो वन रेशियो सिक्स होना चाहिए। ये क्लियरली आपको यहाँ पर दूसरे पॉइंट में बता रहा है। जो आपका तीसरा पॉइंट है, जो थर्ड पॉइंट है आपका, यहाँ पर आपको देखा है the end of ties are bent 135 degree. तो 135 डिग्री पे आपको टाइज के जो एंड है उनको बेंड करना है। देखिए क्लियरली आपको यहाँ पर बता रहा है। इसके बाद आपका फोर्थ पॉइंट आपको क्लियरली यहाँ पर बता रहा है all end of ties are not in one direction. तो वन डायरेक्शन में कभी भी आपकी सारी टाइज नहीं रहनी चाहिए, सारे एंड एक ही डायरेक्शन में नहीं आने चाहिए, अलग अलग कॉर्नर पे आप उसको फिक्स करें, ऑल्टरनेट आप उसको फिक्स करें। जो आपका पांचवा पॉइंट है ये आपको क्लियरली यहाँ पर बता रहा है this zone is more enough ties. तो आपकी जो एस वन जोन है दोनों, वहां पर आपकी ज्यादा टाइज होनी चाहिए in compare of middle zone. इसके बाद आगे देखिए आप, तो देखिए यहाँ पर आप इजीली देख पा रहे हैं हमने क्या कर रखा है। यहाँ पर एक टाई हमने बनाई है जिसकी हमने दोनों एंड को बिल्कुल एकदम सीधा स्ट्रेट छोड़ दिया है। और एक टाइज में आप देख रहे हैं इजीली कि यहाँ पर आपकी जो टाइज है वो आपकी 135 डिग्री पे अंदर की साइड बेंड हो रही है। तो ये जो है ये आपकी करेक्ट है और जो स्ट्रेट है वो आपकी गलत है। इस तरीके से आपको नहीं करना है। तो ये सारी Mistakes थी जब आप साइट पे एग्जीक्यूशन कर रहे हैं, जब आप Column की Steel को फिक्स करेंगे तो Column में आपको ये गलतियाँ नहीं करना है, अदरवाइज आपको वहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपका क्लाइंट वहाँ पर नोटिस कर रहा है चीज़ें तो आपको एग्जीक्यूशन करते टाइम या बिल लेते टाइम आपको दिक्कत हो सकती है वहाँ पर। तो इस तरीके की चीज़ें आपको नहीं करनी है, इन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो इसी तरीके से और भी बहुत सारी वीडियोज़ अभी बनाएंगे हम लोग अपने REINFORCE के चैनल पर, बहुत सारी वीडियोज़ अपलोड करनी है इस तरीके की। तो देखते रहिए हमारी ये सारी वीडियोस। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे REINFORCE के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए थैंक यू।